Welcome to the channel students. तो आज की इस वीडियो में हम एक्सप्लेन करने वाले हैं Organic Chemistry में से इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स। तो orders of reactivity, orders of the boiling points आपके इस वीडियो में कंप्लीटली होने वाले हैं from the chapter Haloalkanes and Haloarenes। ठीक है, तो इसमें से आपको डायरेक्टली एमसीक्यूज पेपर में पूछे जाएंगे, तो ये श्योरिटी है। तो आप लोगों ने इस वीडियो को ध्यान से सुनना है पूरा और साथ में अपने नोट्स बनाने हैं और अपने सभी फ्रेंड्स को इस वीडियो को शेयर जरूर करना है। और अगर आप हमारे चैनल पर आए हैं फर्स्ट टाइम तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो इस पूरी सीरीज़ में आपके जो ऑर्गेनिक में से 15 मार्क्स का पेपर आने वाला है वो हम ऐसे ही पार्ट्स में कम्प्लीटली कवर अप करने वाले हैं, तो प्लीज़ इस सीरीज़ के साथ जुड़े रहिए। तो शुरू करते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले है हमारे पास, this is very very important one के हेलो अरीन्स, यानी कि जैसे कि होती है क्लोरोबेंजीन, ठीक है, are less reactive than the haloalkanes. और कोई भी आपके पास हो साइक्लिक यहाँ पर या फिर अल्काइल हैलाइड हो या फिर कोई आपके पास साइक्लिक कंपाउंड हो, उनकी reactivity ज़्यादा होती है देन दी हेलो अरीन्स। जब बेंजीन के साथ कोई हैलोजन जुड़ा हो उसकी reactivity लो हो जाती है towards the nucleophilic substitution reaction. ठीक है, इसका क्या मतलब है कि जैसे मान लीजिए हमारे पास ये है क्लोरोबेंजीन, ठीक है, तो क्लोरोबेंजीन की reactivity होगी लेस, ठीक है, towards the nucleophilic substitution. Nucleophilic substitution क्या होती है कि हम यहां से क्लोरीन को रिप्लेस कर कर कुछ और यहां पर किसी न्यूक्लियोफाइल का अटैक करवा दें, ठीक है, तो इसकी reactivity मोर होगी because this is a alkyl halide, ठीक है, और ये है हमारा cyclic compound that is the cyclohexyl chloride, इसकी reactivity भी मोर होगी, ठीक है। तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। सबसे पहला आप लोगों का ऑर्डर ऑफ reactivity है। अब इसका रीज़न भी आप लोगों को पूछा जा सकता है असर्शन रीजनिंग प्रॉब्लम्स में, वो क्या है, ठीक है, वो भी आप लोगों ने साथ में ही याद रखना है। अब देखिए इसके दो रीज़न बनते हैं। तो सबसे पहला रीज़न है कि जो CCl बॉन्ड होता है हेलो अरीन्स में, ये वाला बॉन्ड, ठीक है, इस Cl और इस C में, this is the CCl bond acquires a partial double bond character. अब देखिए क्या होगा, ये जो है इलेक्ट्रॉन्स के पेयर, ये यहाँ पर ड्यू टू रेजोनेंस, ठीक है, शेयर हो जाते हैं और यहाँ से एक बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, तो यहाँ पर क्या आ जाता है, पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर, ठीक है। दिस इज इंपॉर्टेंट कि जो हेलोरीन्स होते हैं उनमें कार्बन और हैलोजन के बॉन्ड में पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर होता है, जिसके कारण के इस बॉन्ड को ब्रेक करना यहाँ पर मुश्किल हो जाता है। और सेकंड क्या बात है कि जो यहाँ पर हेलो अरीन्स में होती है कार्बन एटम, ये वाली कार्बन एटम, इसकी हाइब्रिडाइजेशन क्या रहती है, sp2, क्योंकि ये बना रही है डबल बॉन्ड, तो जो भी जब भी कार्बन बनाएगा डबल बॉन्ड उसकी हाइब्रिडाइजेशन sp2 हो जाएगी। तो sp2 में मोर s करेक्टर होता है, इसलिए वो मोर इलेक्ट्रो नेगेटिव बन जाती है, जिसके कारण के ये जो C एंड Cl का बॉन्ड है, ये वाला बॉन्ड है, ये बॉन्ड हो जाता है शॉर्ट, ठीक है, ये बॉन्ड छोटा हो जाता है and become the less polar, therefore इसकी क्लीवेज या इसको ब्रेक करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है, डिफिकल्ट हो जाता है, इसलिए इसकी reactivity लो हो जाती है। तो यहाँ पर दो मेन हमारे पास रीज़न बनते हैं। तो first reason is the partial double bond character and the second reason is the इसकी हाइब्रिडाइजेशन स्टेट, ठीक है, तो जिसके कारण के ये बॉन्ड शॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों रीज़न आप लोगों ने याद रखनी है, जिसके साथ हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कि haloarenes are less reactive than the haloalkanes. और इसके अलावा आप लोग याद रख सकते हैं कि क्लोरीन एक इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप है, बट फिर भी रेजोनेंस में वो अपने इलेक्ट्रॉन पेयर्स डोनेट करता है, इसलिए वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग होता है। ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। जब भी बेंजीन के साथ हेलोजन जुड़ा होगा तो फिर इलेक्ट्रोफाइल जो है वो ऑर्थो या फिर पैरा पोजीशन पर जुड़ेगा। ये हम पिछली वीडियो की रिएक्शंस में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। क्लियर है? ठीक है, तो ये था हमारा पॉइंट नंबर वन। प्लीज़ साथ में अपने नोट्स बनाइए तो आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। ठीक है, तो आगे चलते हैं। एक बात और, यहाँ पर हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी जब बनते हैं सिंगल बॉन्ड sp3 और यहाँ पर भी sp3 रहेगी। ठीक है, तो ये बात आप लोग याद रख सकते हैं। तो आगे चलते हैं सेकंड पॉइंट पर। इसमें है कि इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप जैसे कि NO2 हो गया, CN हो गया, C double O H हो गया, या फिर मतलब एसिडिक ग्रुप हो गया, ये अगर ठीक है ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर जुड़ जाएं तो ये reactivity को इंक्रीज कर देते हैं टुवार्ड्स द nucleophilic substitution. हमने अभी अभी रीड किया था कि क्लोरोबेंजीन की reactivity लो है टुवार्ड्स द nucleophilic substitution, उसको इंक्रीज करना हो तो हम इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप जैसे कि NO2 को क्लोरोबेंजीन में यहाँ पर जोड़ देते हैं। कौन सी पोजीशन पर जोड़ते हैं? ऑर्थो या फिर पैरा पोजीशन पर, जैसे कि ये आपके सामने है example. So this is the chlorobenzene, हमने इसकी पैरा पोजीशन पर जोड़ दिया है NO2, this is the para nitrochlorobenzene. ठीक है, अब देखिए इसकी reactivity हो जाएगी इंक्रीज। तो अगर हम NO2 group एक से ज़्यादा जोड़ दें या फिर जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप जुड़े होंगे उतनी ज़्यादा reactivity इंक्रीज हो जाएगी। तो हमने क्या किया कि ऑर्थो पोजीशन पर भी जोड़ दिया और पैरा पोजीशन पर भी जोड़ दिया, इसकी reactivity और ज़्यादा हो गई। एक और ऑर्थो पोजीशन होती है ये वाली, तो हमने यहाँ पर भी जोड़ दिया। मतलब जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन विदड्रॉइंग ग्रुप होंगे उतनी ज़्यादा reactivity इंक्रीज हो जाएगी जो हमारे यहाँ पर Haloarenes हैं टुवार्ड्स द nucleophilic substitution. तो ये जो कंपाउंड है इसकी nucleophilic substitution ईजिली हो जाती है और इसकी होगी सबसे ज़्यादा डिफिकल्ट। ठीक है, क्लियर है? तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। इस पर बेस्ड एमसीक्यू आने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। ठीक है, आप लोगों को कोई भी चार ऑप्शन या फिर इनके आईयूपीएसी नेम, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आप लोगों को आईयूपीएसी नेम्स आते होने चाहिए, वो आपको दिए जाएंगे। ठीक है, उससे आप लोगों ने आगे सोल्विंग करनी होगी। जैसे इसका क्या बनेगा आईयूपीएसी नेम, अगर इसको मान लें one position, so two three four five and six, तो ये क्या बनेगा two comma four comma six tri nitro chlorobenzene, ठीक है। तो ऐसे आप लोग सभी के नेम्स बना सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको इनके नेम दिए जा सकते हैं, उससे कुछ पूछा जा सकता है। क्लियर है? सेकंड पॉइंट हो गया क्लियर। तो आगे चलते हैं। Third point is the order of reactivity in the S N two reaction. तो Sn2 reaction क्या होती है मैं आपको पिछली वीडियो में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं, तो इसलिए आप लोग उस वीडियो को ध्यान से सुनिए अगर आप लोगों को Sn2 के बारे में कुछ नहीं पता। हम यहाँ पर इसका order of reactivity with examples explain करने वाले हैं। तो इसमें क्या होता है कि न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है, ठीक है, directly upon the carbon atom जिसके ऊपर हैलोजन होता है, रिएक्शन एक स्टेप में हो जाती है। तो इसमें मेन क्या रहती है, स्टेरिक हिंड्रेंस का रोल रहता है, ठीक है। तो due to the steric hindrance order of reactivity क्या होता है यहाँ पर कि जो मिथाइल यहाँ पर हमारे पास अल्काइल हैलाइड्स होंगे ओनली वन कार्बन वाले, उनकी सबसे ज़्यादा reactivity, फिर आएंगे प्राइमरी, फिर आएंगे सेकेंडरी, फिर आएंगे थर्ड डिग्री, ठीक है, क्योंकि थर्ड डिग्री में स्टेरिक हिंड्रेंस ज़्यादा हो जाती है, इसलिए उस, इसलिए उनमें Sn2 reaction की reactivity सबसे लो रहती है, ठीक है। इसकी एग्जांपल्स देखते हैं कुछ। तो जैसे कि हमारी सबसे पहली एग्जांपल है that is the one bromo butane, ठीक है, तो ये होगा एक primary alkyl halide. Two bromobutane होगा सेकेंडरी अल्काइल हैलाइड, उसकी लो reactivity होगी। Two bromo two methyl propane ये होगा हमारा थर्ड डिग्री अल्काइल हैलाइड। इनकी स्ट्रक्चर्स कुछ ऐसी हैं, ठीक है। तो ये है हमारा वन ब्रोमोब्यूटेन, तो जिस कार्बन के साथ जुड़ा है हैलोजन उसके साथ आगे ओनली वन चेन है, so therefore this is the primary. अब जिसके साथ जुड़ा है हमारा हैलोजन उसके साथ दो चेन्स हैं, so this is the secondary. और जिसके साथ हमारा जुड़ा है यहाँ पर हैलोजन उसके साथ कितनी चेन्स हैं, तीन चेन्स हैं, so this is the third degree, ठीक है। तो क्या होगा कि प्राइमरी में Sn2 की reactivity सबसे ज़्यादा, सेकेंडरी में उससे कम और थर्ड डिग्री में सबसे कम, ठीक है। क्लियर है, सिंपल है। और अगर सभी के सभी प्राइमरी हो और डिफरेंट हैलोजन्स जुड़े हों तो फिर आयोडीन वाले की सबसे ज़्यादा reactivity रहेगी, because iodine का साइज ज़्यादा होता है, बॉन्ड वीक हो जाता है, तो वो फिर इसलिए वो जल्दी यहाँ से बॉन्ड ब्रेक कर कर लीव कर सकता है, ठीक है। तो ब्रोमीन वाले की उससे लो और क्लोरीन वाले की सबसे लो होगी क्योंकि उसका बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होगा, ठीक है, as compare to the bromine and iodine, ठीक है, क्लियर है। तो अगर कुछ ऐसी एग्जांपल आ जाए, ये जो थर्ड वाली भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि जिस कार्बन के साथ जुड़ा है हमारा हैलोजन उसके साथ तो आगे एक ही चेन है, यहाँ पर भी, और अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर भी उसके साथ आगे एक ही चेन है, ठीक है। मतलब ये वाला जो है carbon this is also primary और दिस इज आल्सो प्राइमरी. अगर दोनों सेम आ जाएं फिर हम उससे जो अगला कार्बन है उसको हम देखेंगे कि वो हमारा प्राइमरी है, सेकेंडरी है या फिर थर्ड डिग्री है। तो यहाँ पर ये कार्बन भी हमारा प्राइमरी है क्योंकि इसके साथ तो आगे एक ही चेन है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है ये तो हो गया प्राइमरी, ये जो अगला कार्बन है अब इसके साथ दो चेन्स हैं, एक ये वाली और एक ये वाली, ये है सेकेंडरी। तो अगर जिस कार्बन के साथ हैलोजन जुड़ा है वो सेम आ जाए प्राइमरी प्राइमरी या सेकेंडरी सेकेंडरी, फिर उससे अगला कार्बन आप लोगों ने चेक करना है। तो फिर हमने अगले कार्बन में देखा कि ये वाला प्राइमरी है, ये वाला सेकेंडरी है, इसलिए प्राइमरी वाले का order of reactivity S N two में ज़्यादा रहेगा, सेकेंडरी वाले का लो हो जाएगा। क्लियर है? तो यहाँ पर मैंने आपको तीन एग्जाम्पल्स कराई हैं। देखिए अब इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आप लोगों को I U P A C names दिए जाएंगे, ठीक है, या फिर आप लोगों को ऐसे ओपन स्ट्रक्चर बिल्कुल नहीं दी होती पेपर में, ठीक है, अ, या फिर आप लोगों को एक उस स्ट्रक्चर का फॉर्मूला बनाकर दे दिया जाएगा, कंडेंस्ड फॉर्मूला, उसको आप लोगों ने ऐसे ओपन स्ट्रक्चर में बना देना है। जैसे फॉर एग्जांपल इसका अगर हम बनाए तो कुछ ऐसा फॉर्मूला बनेगा, सी एच थ्री जुड़े हैं, कितने सी एच थ्री ग्रुप हैं, थ्री विद कार्बन और उसके साथ जुड़ा है ब्रोमीन, ठीक है। तो ऐसे आपको फॉर्मूले बना दिए जाएंगे। आप लोगों को इस फॉर्मूले से ये ओपन स्ट्रक्चर उसकी बनानी पड़ेगी या फिर I U P A C name से उसकी स्ट्रक्चर बनाकर आप लोगों ने ये चेक करना है कि कौन प्राइमरी है, सेकेंडरी है, थर्ड डिग्री है, ठीक है। तो प्रैक्टिस के साथ ही आपका स्ट्रॉन्ग होगा टॉपिक, तो प्लीज़ अच्छे से इसकी प्रैक्टिस कीजिए। क्लियर है? ठीक है। कोई भी बुक है आपके पास उसमें Sn2 वाला टॉपिक उठाइए, उसके अंडर बहुत सारी एग्जाम्पल्स दी होती हैं, वो सभी सोल्व कर कर देख लें, ठीक है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद है Sn1 मैकेनिज्म। इसमें order of reactivity Sn2 के ऑपोजिट है, ठीक है। थर्ड डिग्री की सबसे ज़्यादा है, सेकेंडरी की उससे कम है, प्राइमरी उससे कम है और मिथाइल आयोडाइड की सबसे कम है। तो यहाँ से आपको आइडिया हो जाएगा कि जब भी हमारे पास आएगा थर्ड डिग्री उसमें मोस्टली Sn1 use होगा, जब भी मिथाइल या फिर प्राइमरी आएंगे उसमें Sn2 लगेगा, ठीक है, इन दोनों में। ओके, अब इसका रीज़न क्या होता है कि Sn1 में रिएक्शन जो है वो टू स्टेप्स में होती है, ये मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूं। तो इसमें क्या बनता है, कार्बोकटायन। तो कार्बोकटायन की स्टेबिलिटी के अकॉर्डिंग ही हमारा यहाँ पर ऑर्डर ऑफ reactivity बनता है। तो जो यहाँ पर थर्ड डिग्री होते हैं वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं कार्बोकटायन, इसलिए इनकी Sn1 में reactivity ज़्यादा होती है। क्लियर है? इसकी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, ठीक है। अब देखिए जो हमने Sn2 में की हैं वो सभी सेम एग्जांपल्स आप लोग यहाँ पर भी यूज़ कर लें, बट उनके ऑर्डर ऑफ reactivity आप लोग रिवर्स कर दें। तो ये कुछ अलग एग्जांपल्स मैं आपको इसके लिए बता रहा हूँ। अब देखिए ऐसी भी आप लोगों को स्ट्रक्चर दी जा सकती है, इसे हम बोलते हैं बॉन्ड लाइन स्ट्रक्चर, ठीक है। अब यहाँ पर एक होगा कार्बन एटम, एक कार्बन एटम यहाँ पर है, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, ठीक है। अब इस कार्बन के साथ जुड़ा है हैलोजन, ठीक है। अब इसके साथ आगे वन टू एंड ए थ्री, तो ये बन गया हमारा ए थर्ड डिग्री। अब इस कार्बन के साथ आगे जुड़े हैं वन और टू, मतलब दो चेन्स हैं, तो ये बन गया आपका सेकेंडरी। अब ये जो कार्बन एटम है जिसके साथ जुड़ा है Cl, उसके साथ आगे एक ही चेन है, ठीक है, यही एक चेन है, तो ये हो गया आपका प्राइमरी।
तो मतलब क्या हुआ कि थर्ड डिग्री की reactivity Sn1 में सबसे ज़्यादा है, 2 डिग्री की उससे कम है और 1 डिग्री की उससे कम है, ठीक है। अब ये जो एग्जांपल है this is very very important कि ये जो बेंजाइल क्लोराइड है इसका नाम क्या है, this is the benzyl chloride, ठीक है। बेंजाइल क्लोराइड में ऑलवेज Sn1 reaction होगी और ये Sn1 में इसकी reactivity बहुत ही ज़्यादा रहती है। इसका रीज़न क्या है कि जब बेंजाइल क्लोराइड का बनता है कार्बोकटायन, ठीक है, इसका हेलोजन रिमूव कर दें, और ये वाला जब बनता है carbocation, this is stabilised by the resonance, ठीक है। अब ये बेंजीन के साथ जुड़ा है तो this is stabilised by the resonance, तो ये रेजोनेंस के साथ स्टेबलाइज हो जाता है, इसके कारण इसकी reactivity Sn1 में बहुत ही ज़्यादा होती है बेंजाइल क्लोराइड की। ये बहुत बार Exam में पूछा गया है, बेंजाइल क्लोराइड के साथ आप लोग सेकेंडरी यूज़ कर लें, प्राइमरी यूज़ कर लें, तो सभी से ज़्यादा reactivity इसी की ही शो होगी। अगर कुछ ऐसा है कि हम यहाँ पर कुछ हाइड्रोजन्स को हटाकर बेंजीन लगा दें या फिर मिथाइल लगा दें तो बात अलग है, वो हम किसी एमसीक्यू में सोल्व करते हैं, ठीक है। पहले आप लोग इतना याद रख लीजिए, क्लियर है, ठीक है। तो इसकी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं, जैसे कि ये एमसीक्यू है कि which of the following shows the maximum reactivity towards the Sn1 reaction, ठीक है। तो यही आप लोगों को यहाँ पर आने हैं, तो यही मैं आप लोगों को बता रहा था कि ऐसे आपको फार्मूले दिए जाएँगे, आप लोगों ने ओपन स्ट्रक्चर उसकी बनानी है। अब देखिए क्या है, सी सिक्स एच फाइव, ठीक है, सी सिक्स एच फाइव क्या होता है, बेंजीन रिंग होती है, ठीक है, और उसके साथ है सी एच, ठीक है, और सी एच के साथ ब्रैकेट में एक और सी सिक्स एच फाइव है, मतलब एक और बेंजीन रिंग है, ठीक है, और इसके साथ आगे जुड़ा है ब्रोमीन। अब देखिए इस सी के साथ दो जुड़ गए हैं तो ये बन गया सेकेंडरी, ठीक है। ऐसे ही ये वाला है और ये भी आपका बन जाएगा सेकेंडरी, इसमें सी सिक्स एच फाइव की थां पर, अ, की जगह पर क्या लग जाएगा, सी एच, अ, थ्री लग जाएगा, मतलब ये वाला बन गया, ठीक है, इसमें लग गया सी एच थ्री और यहाँ पर सी एच बी आर है। अब ये दोनों सेकेंडरी है बट इसके साथ जुड़ी है बेंजीन, तो मोर, अ, रेजोनेंस हो जाएगी, इसकी reactivity ज़्यादा रहेगी Sn1 में, ठीक है। बाकी भी आगे हम देखते हैं। अब देखिए इसमें क्या हुआ कि C six H five, C H three और एक और C C six H five, मतलब ये आपका क्या बन जाएगा, थर्ड डिग्री बन जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ ऐसा बन गया कि सी एच, अ, थ्री भी है और सी सिक्स एच फाइव भी है और साथ में बी आर भी है। So this is the, uh, third degree, तो इसकी reactivity तो सबसे ज़्यादा रहेगी। और आखिर में जो हमने अभी किया था बेंजाइल हैलाइड है, ठीक है, बेंजाइल ब्रोमाइड है, उसकी reactivity सबसे लो रहेगी, ठीक है। तो ये आप लोगों ने अच्छे से यहाँ पर अब ध्यान रखना है कि किसकी reactivity ज़्यादा है, हमने बनाकर देखनी है स्ट्रक्चर के थर्ड डिग्री। अब ये दोनों 2 डिग्री 2 डिग्री थे, बट यहाँ पर बेंजीन 2 होने के कारण इसमें ज़्यादा रेजोनेंस थी, इसलिए इसकी ज़्यादा reactivity है। तो हमारा आंसर तो सी आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि सबसे ज़्यादा reactivity यही दिखाएगा because it is a third degree और also it has 2 benzene rings. तो ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, ठीक है।
तो आगे चलते हैं। तो इसी में एक और इम्पोर्टेंट बात है, आप लोग याद रख सकते हैं कि जो Sn1 रिएक्शन होती है, ठीक है, जब किसी कायरल सेंटर पर हो, मतलब जिस कार्बन के साथ 4 डिफरेंट ग्रुप से जुड़े हों उस पर जब Sn1 रिएक्शन होती है तो वहाँ पर रेजमाइजेशन हो जाती है। ये मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया था। रेजमाइजेशन का मतलब क्या होता है कि बोथ इनेंशियोमर्स जो होते हैं, dextro rotatory and the levo rotatory, दोनों ही वहाँ पर बन जाते हैं। बट अगर हम इसे मोर डीपली देखें तो क्या होता है, इन्वर्जन वहाँ पर ज़्यादा होती है देन दी रिटेंशन, ठीक है। तो more inversion then, uh, then, uh, retention, तो ये मतलब, तो इसका मतलब कि वहाँ पर पार्शियल रेजमाइजेशन होती है, ठीक है। तो मोस्टली इसे सिंपली रेजमाइजेशन बोल देते हैं। अगर आपको डीपली पूछा जाए तो वहाँ पर पार्शियल रेजमाइजेशन होती है, ठीक है। Sn1 में रेजमाइजेशन होती है, Sn2 में इन्वर्जन होती है, ठीक है। तो मैं आपको बार-बार बता रहा हूँ क्योंकि डायरेक्ट एमसीक्यू आपको मिल सकता है इस पर। Sn2 में इन्वर्जन, Sn1 में रेजमाइजेशन, क्लियर है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद है कि in the alkaline hydrolysis of the third degree alkyl halide, tertiary alkyl halide by the aqueous alkali, ठीक है, एक्वस अल्कली जैसे कि हमने KOH use कर लिया एक्वस, ठीक है। If the concentration of the alkali is doubled then the reaction rate at constant temperature, उस पर क्या मतलब इफेक्ट होगा। अब देखिए थर्ड डिग्री अल्काइल हैलाइड है, हमने अभी भी रीड किया है, तो थर्ड डिग्री में कौन सी रिएक्शन होगी, Sn1 होगी। तो Sn1 में क्या रूल होता है कि rate of reaction is only depends upon the concentration of the alkyl halide. जैसे मान लीजिए हम C H three C B R की रिएक्शन करवा रहे हैं, मतलब ठीक है, तो सिर्फ जो हमारा थर्ड डिग्री अल्काइल हैलाइड है उसी की ही कंसंट्रेशन पर डिपेंड करता है rate of reaction, and rate of reaction is independent from the, uh, from the concentration of the KOH या फिर अल्कली, इस पर कुछ नहीं डिपेंड करेगा। तो आप लोग अल्कली की, uh, कंसंट्रेशन को डबल कर दें, हाफ कर दें, फोर टाइम कर दें, कुछ भी कर दें, रेट ऑफ रिएक्शन सेम रहेगा because it is a Sn1। अगर Sn2 होता तो जो आप लोग यहाँ पर चेंज करते कंसंट्रेशन में वही रेट में चेंज हो जाता, बिकॉज उसमें अल्कली पर भी डिपेंड करता है Sn2 में। तो यहाँ पर क्या रहेगा, विल रिमेन्स दी कांस्टेंट, ठीक है। तो ये आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो ऐसी प्रॉब्लम्स भी पूछी जाती हैं, तो ये जो कुछ भी रिलेटेड है मैं आपको बता रहा हूँ, तो प्लीज़ अच्छे से ध्यान से इसको सुने। तो आगे चलते हैं। The compound that does not undergo the hydrolysis by the SN1 mechanism, किसमें SN1 मैकेनिज्म नहीं होगा। अब देखिए दिस कंपाउंड इज अलाइलिक, तो मैं आपको बता देता हूं, जैसे हमने किया था कि बेंजाइलिक और ऐसे ही हमारे पास होता है अलाइलिक, तो अलाइलिक में भी जो है वो यही सेम रिएक्शन हो जाती है, अलाइलिक में भी, अ, मतलब SN1 ही मोस्टली होती है बिकॉज कार्बोकटाइन स्टेबलाइज हो जाता है। दिस इज द क्लोरोबेंजीन, तो हमने रीड किया था कि क्लोरोबेंजीन की तो reactivity ही काफ़ी लो है टुवार्ड्स द nucleophilic substitution, तो यही होगी जिसकी हाइड्रोलाइसिस SN1 के अकॉर्डिंग नहीं नहीं होती। तो ये हमने अभी अभी ही बनाए थे, तो ये एक सेकेंडरी है और साथ में बेंजीन भी है, ठीक है। तो इसकी तो reactivity हाई होती है टुवार्ड्स Sn1, ठीक है। तो इस ऑप्शन में कुछ मिस्टेक है, ठीक है, तो जो भी होगा आप लोग बाद में इसे ठीक कर देना। तो अभी हम इसे ऐसे ही रख देते हैं। तो इसका आंसर आएगा ये, ये वाला क्लोरोबेंजीन, ठीक है। तो ये आप लोगों ने याद रखना है, क्लियर है। तो आगे चलते हैं। आगे है हमारा fifth point, that is the beta elimination और दी dehydrohalogenation reaction में क्या रहेंगे ऑर्डर ऑफ reactivity. तो इसमें आप लोगों ने याद रखना है कि ease of the dehydrohalogenation of alkyl halides with alcoholic KOH is third degree की की dehydrohalogenation सबसे ईजिली हो जाती है, सेकेंडरी की उससे कम और प्राइमरी की उससे कम। रीजन क्या है? क्योंकि थर्ड डिग्री से हमें क्या मिलेगा, मोर अल्काइलेटेड डबल बॉन्ड या फिर अल्कीन, ऐसा अल्कीन मिलेगा जिसके आस जिसमें डबल बॉन्ड के आसपास जो भी कार्बन एटम डबल बॉन्ड बना रही है उसके आसपास ज़्यादा अल्काइल ग्रुप जुड़े हों, वो अल्कीन जो है वो ईजिली बन जाता है, वो ज़्यादा स्टेबल होता है, उसकी ग्रेटर ईज ऑफ फॉर्मेशन होती है। This is known as the Saytzeff rule. ये रूल का नाम भी पेपर में पूछ सकते हैं, सेटजेफ रूल, ये भी आप लोगों ने याद रखना है, ठीक है। तो dehydrohalogenation में थर्ड डिग्री की ईज सबसे ज़्यादा, सेकेंडरी की उससे कम, वन डिग्री की उससे कम, ठीक है। सेम एज Sn1 वाला ऑर्डर है यहाँ पर भी, ठीक है। इसके बारे में कुछ और बात करते हैं। तो अगर अल्काइल ग्रुप्स मतलब एक जैसे हों तो हैलोजन अलग-अलग जुड़े हों तो आयोडीन वाले की सबसे ज़्यादा reactivity, तो ये सेम पॉइंट है जो हमने Sn1 Sn2 में किया था कि आयोडीन वाले की सबसे ज़्यादा reactivity होगी क्योंकि आयोडीन का बॉन्ड जो है वो जल्दी ब्रेक हो जाता है, ठीक है। बाकी जो है वो ब्रोमीन सी एल एफ वगैरह उससे बाद में आएंगे, ठीक है, क्लियर है। तो मेन हमारा ऊपर वाला रूल है वो हमें याद रखना है, वही अप्लाई होगा मोस्टली एग्जाम्पल्स में। जैसे ये वाली एग्जाम्पल है, सबसे पहले था यहाँ पर two bromo two methyl butane, ठीक है, तो ये हमारा बन जाएगा एक थर्ड डिग्री अल्काइल हैलाइड। तो ऐसे ही two bromo pentane this is the secondary and the one bromo pentane this is the primary. अब देखिए यहाँ पर क्या होगा, ठीक है, तो यहाँ पर होगा कि जब हम इसका अल्कीन बनाएंगे विद dehydrohalogenation तो यहाँ से जाएगा ब्रोमीन, ठीक है, इस कार्बन का, और इससे जो अगला कार्बन ये वाला है यहाँ से जाएगा एक हाइड्रोजन, तो यहाँ पर बन जाएगा डबल बॉन्ड, ठीक है। अब देखिए इस डबल बॉन्ड में ये दोनों आएंगे कार्बन एटम, ठीक है। अब इसके पास एक अल्काइल ग्रुप यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, दो और एक यहाँ पर है, तीन अल्काइल ग्रुप हैं इसके आसपास, देयरफॉर इसकी ईज ऑफ फॉर्मेशन सबसे ज़्यादा रहेगी। अगर हम इसकी बात करें, यहाँ से ब्रोमीन हटा दें और यहाँ से एक हाइड्रोजन हट जाएगा तो यहाँ पर बनेगा डबल बॉन्ड। अब इस डबल बॉन्ड के आसपास क्या होगा, ठीक है, एक अल्काइल ग्रुप और दो अल्काइल ग्रुप है। ऐसे ही यहाँ पर होगा, अगर हम यहाँ से ब्रोमीन हटा दें और यहाँ से एक हाइड्रोजन हटा दें, यहाँ पर बना दें डबल बॉन्ड, इसके आसपास तो ओनली वन अल्काइल ग्रुप है, ठीक है, क्लियर है। तो इसीलिए इनकी ईज ऑफ फॉर्मेशन कुछ ऐसी रहती है, ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। क्लियर है, ठीक है। तो इस सभी चीज़ों को आप लोगों ने साथ में ही नोट डाउन ज़रूर करना है, फिर ही आपको अच्छे से आएंगी ये, ठीक है। ओके है, क्लियर है। तो आगे चलते हैं। इसके बाद है कि orders of the boiling point. तो boiling point के ऑर्डर्स में आप लोगों ने क्या ध्यान रखना है कि boiling point decreases with branching. जब चेन की ब्रांचिंग हो जाती है, कार्बन एटम मान लीजिए उतने ही हैं, पाँच पाँच हैं, बट चेन की ब्रांचिंग कर दी गई है, तो boiling point हमारा डिक्रीज हो जाता है due to the surface area decreases, क्योंकि more surface area more are there the van der Waals attractions, तो देयरफॉर मोर boiling point. बट अब ब्रांचिंग के साथ सरफेस एरिया डिक्रीज होगा, ठीक है। एंड द सेकंड पॉइंट क्या है कि जितना ज़्यादा मोलिकुलर मास होगा उतना ज़्यादा boiling point होगा, क्योंकि उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वैन डर वाल अट्रैक्शंस होंगी। मास ज़्यादा होने का क्या मतलब है कि एटॉमिक नंबर ज़्यादा होना चाहिए। जैसे आयोडीन वाले का ज़्यादा boiling point होगा, ब्रोमीन वाले का उससे कम और क्लोरीन वाले का उससे कम होगा, ऐसे, ठीक है। इसकी कुछ एग्जांपल्स करते हैं। जैसे कि हमारी सबसे पहली एग्जांपल है ब्रोमोफॉर्म, ठीक है। ब्रोमोफॉर्म क्या होती है, C H B R three. इसमें जुड़े हैं तीन ब्रोमीन। अब तीन ब्रोमीन है तो ज़्यादा मास होगा, या हमने जोड़ दिए दो ब्रोमीन, कार्बन सेम है, एक एक ही कार्बन है तो उसका लो होगा boiling point. अगर एक ही ब्रोमीन जोड़ा है तो और लो होगा, अगर ब्रोमीन की जगह पर हमने क्लोरीन जोड़ दिया तो और लो होगा। ऐसे आपको कोई भी रिलेशन बनाकर दिया जा सकता है, ठीक है। तो सबसे लो ऐसे होगा। आप लोगों ने मास चेक कर देना है, चेन का साइज यहाँ पर सेम है। तो अगर कुछ ऐसा हो कि हमने टोटल चार कार्बन वाली ही यहाँ पर चेन बनाई है, तो चार कार्बन वाली स्ट्रेट चेन का सबसे ज़्यादा boiling point होगा। हमने उसकी ब्रांचिंग कर दी, ठीक है, यहाँ पर एक कार्बन एटम यूज़ कर लिया, बट है फिर भी सेम चार कार्बन ही है, आइसोब्यूटाइल ब्रोमाइड है, इसका लो boiling point होगा। अगर हमने थर्ड डिग्री बना लिया, ठीक है, टर्शरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड बना लिया और ज़्यादा ब्रांचिंग कर दी हमने, ठीक है, तो क्या होगा, boiling point और कम हो जाएगा, ठीक है। जितनी स्ट्रेट चेन होगी उतना boiling point ज़्यादा होगा, ये बात आप लोगों ने याद रखनी है, ठीक है। एक और एग्जाम्पल है इसी में कि अगर मान लीजिए चेन का साइज बड़ा है, यहाँ पर है चार कार्बन, ठीक है, तो यहाँ पर है हमारे पास ओनली ओनली है यहाँ पर थ्री कार्बन, तो जितना चेन का साइज बड़ा है boiling point उतना ज़्यादा होगा। तो ये दोनों का साइज तो सेम है, बट इसमें क्या हो गई, ब्रांचिंग हो गई, तो ये क्या बन गया हमारा टू क्लोरोप्रोपेन, तो इसका boiling point उससे भी लो हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे प्रैक्टिस के साथ आप लोगों को अच्छे से आ जाएंगे ये सभी ऑर्डर्स, बिल्कुल ईजी हैं। और एक हमारी आखिरी प्रॉब्लम है कि मेल्टिंग पॉइंट अगर आप लोगों को है पूछे जाएं डाइक्लोरोबेंजीन के बारे में तो, तो जो होता है यहाँ पर पैरा डाइक्लोरोबेंजीन दिस वन, इसका मेल्टिंग पॉइंट हायर होता है than the ortho and the para isomers, because इसकी स्ट्रक्चर क्या है, सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है, जिसके कारण के इसके मॉलिक्यूल्स क्या हैं वो क्लोजली पैक हो सकते हैं, इसके लिए इसका जो है वो मेल्टिंग पॉइंट जो है वो यहाँ पर हाई हो जाता है then the ortho and the para isomers. ठीक है, तो ये बातें आप लोगों ने याद रखनी है। तो ये थी आप लोगों के लिए second part of the organic chemistry revision, जिसमें कि हमने इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स किए हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दें और इसकी जो आपके लिए pdf फाइल होगी वो आपको हमारे, अ, वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, उसे जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लें। नीचे डिस्क्रिप्शन में सभी इन्फॉर्मेशन है। So thanks for watching the video. Video को शेयर जरूर कर देना और नीचे कमेंट ज़रूर करना ताकि हम आपके लिए ऐसी और वीडियोस बनाते रहें। Thank you.